हेलो फ्रेंड्स नमस्कार आज आपके सामने पेश कर रहा हूं फर्वरी 2018 का मन्थली फोरकास्ट मैं एक बार दोबारा रपीट करना चाता हूं कि Ascendance क्या है Maximum लोग मुझे phone करते हैं और मुझे पूछते हैं कि लोग Moon Sign पे prediction देते हैं और आप Ascendance पे क्यों देते हो तो मैं आप सब को ये बताना चाता हूं कि Ascendance कुंडली का सुल्तान है बादशा है Moon Sign कुंडली का रानी है No doubt Moon Sign से गोचर चलता है लेकिन Ascendance stable रहता है Moon Sign हर सवादो दिन के बाद अपना Sign change करता है तो transit में Moon frequently change होने की वज़ा से जो बाकी planets के साथ उनके समंध बनते हैं वो हम एक दम से predict नहीं कर सकते क्योंकि Moon एक Sign में two and half day stay करता है आपका Ascendance forever है जब आप born हुए तब इस date of birth, इस time और इस birthplace से आप जिस लगन पे पैदा हुए हो उस लगन से हम जुपिटर को study करते हैं जो तेरा महीने एक Sign में रहता है हम राहु केतु को study करते हैं जो 18th महीने एक राशी पे एक Sign पे रहते हैं हम सैटरन को study करते हैं शनी देव जी को जो धाई साल एक Sign में मूफ करते हैं आपके Ascendance है No doubt Moon Sign का linked आपके feelings, आपके mind, आपके emotions के साथ है Ascendance का समन्द आपके mind और आपके physics के साथ है तो मेरी ये सारी predictions Guys, आप सब के लिए Ascendance पे based है तो let's start for the February monthly forecast Let's start for the Capricorn Ascendance For February 2018 Boss, आपके लिए मन्द बहुत rewarding आने वाला है जो आप काफी समय से struggle कर रहे हो या देख रहे हो आपको February 2018 में क्योंकि आपके 11th house में Mars all on send में transit करेगा सारा मन्द फरवरी का आपके लिए कुछ good gains मुझे आपके stars में बनते हुए दिखते हैं Friend circle से, दोस्तों से, बड़े भाई से आपको support होती हुई दिखती है sudden foreign travel होता हुआ दिखता है Financial tie अप कुछ improve और कुछ better मुझे February 2018 में आपके लिए बनते हुए दिखते हैं health related किसी किसम की कोई trouble मुझे आपके stars में बनती हुई नहीं दिखरी Overall Capricorn आपके लिए ये grace period है February 2018 एक bonus का month है अब जितना ज़्यादा hard work करोगे उतना positive result आपको February 2018 में मिलेगा due to the placement of the Mars in your 11th house Your all wishes and desire will be fulfilled according to your efforts, according to your hard work आपके लिए struggle करना आपके लिए hard work करना आपकी इच्छा पूर्ती करने के लिए बहुत helpful है February 2018 में Overall it is a highly beneficial and positive month for Capricorn Ascendants अब बात करते हैं family और friends की family और friends को लेकर आपके लिए अगर आपकी कोई छोटी sister है आप उनसे blessings लो Mercury का आपके Ascendants में transit जितना ज्यादा आप अपनी छोटी sister की blessings लोगे good wishes लोगे आप उनको कुछ नो कुछ gift दे ये आपके लिए बहुत बड़ी remedy होगी जितना ज्यादा आप अपनी sister के साथ अपनी sister in law के साथ relationship अच्छा develop करके चलेंगे उतना ज्यादा good fortune आपके लिए helpful रहेगा know more about this monthly forecast visit my website www.akastrojanon.com thank you all the best जैंत